लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइकन को प्रेस करें करें अल्ट्रा चैनल्स करें प्रेस्ट करेंगे लेटेस्ट अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें। दाददर भावो क्या है लेविलाज? हुजूर, आपकी पूजने लायक महतारी आईन है चाहा? महा आई है? हाँ हुजूर, और जब हम उनका आदर फतकार से बिखलावा है तो पता है का फर्माद है? क्या गेती? काया थै ललू लाल, जाके हमार दागदर लला से कह देओ कि आज हमें एक जरूरी बात का खुलासा करने आईन है मतलब? मतलब जी, कि मैं तेरी माँ हूँ और इस संसार में एक तेरे सिवा मेरा कोई भी नहीं यह तु जानता है ना? जानता हूं माँ और तेरे सिवा मेरा कोई है इस अंसार में? इसलिए महीने बीच जाते है तेरा मुँ देखे बगएर अस्पिताल का काम ही ऐसा है माँ इस में खो जाता हूँ तो एक एक महीना इक पल के बराबर हो जाता है और तुम जितनी तेय मेरी आंखों से उचल रहते हो, मेरे लिए एक इत पल एक इत महीने के बराबर हो जाता है मैं भी कितना बद नसीब हूँ मां, कि तुम जैसी देवी के दशनों के लिए हर रूस घर नहीं जा सकता अगर तुम सच मच मुझे देवी समझते हो, तुम मेरी एक मिनत मानोगे तुमारे लिए एक बड़ा अच्छा रिष्टा आ रहा है, बेटा माँ एक बार लड़की देख लो, बेटा, जी पर आई हुई ना, पीछे ना पलट गई तो मुझे हजार कोस्ट लेते ना जिस लड़की को तु अभी तक भूला नहीं, वो मन बचन की सची होती, तो जी ने मरने का सौदा तुमारे साथ करके शादी किसी और के साथ कभी ने करती हिसा मत बोल, मा, हिसा मत बोल, तुने तुसे देखा भी नहीं, कौन जाने इस बिचारी ने किस मजबूरी के लिए पेट में आकर शादी की होगी एक मजबूरी मेरी भी सुनेगा पेटा, ठीक है, मत सुन, जब मैं इस दुनिया से चली जाओंगी तो किसी नेकी की चाओं में बैटे हुए, शायद तेरे पिता मुझे मिलेंगी और पूछे मिलें, क्यो भाग मत दी, तु तो अपनी बहुक के हाथ की पकी हुए रोठिया कहा के आये न, तो बता मैं क्या जवाब दूगी मा, मेरी अच्छी मा, तु इस बात का कोई जवाब नहीं देगी, उस चाओं में बैठेगी वी नहीं फिर से इस धरती पे तु वापिस आ जाएगी, किसी मुझ जैसे अभागे को जनम देने के लिए, उसे पालने को उसने के लिए और जब वो बड़ा हो जाए, तो उसे उंची मंजरों का रास्ता दिखाने के लिए, तु बार बार आएगी, मा, बार बार आएगी बड़े लेक्षिर देने लगा है, मेरी बात का जवाब फिर भी नहीं दिया एक बात पूछो, मा पूछो, पेटा एक अच्छा आदमी जिंदगी में कितनी बार शादी करता है एक बार, और किसनी बार तो फिर मुझे दूसरी शादी के लिए क्यों कहती है तुम तुम्हे शादी थोई की थी, वो तो मैं उसकी बात नहीं करता, मा मैं तो अपने इस हस्पिताल की बात करता हूँ आज यही मेरी दूलन है, यही मेरा जीवन साथी है हाँ मा, यही मेरा सच है और यही मेरा फर्स है मैं बार बार सेरे दर्वासे से आँखों में अंसुलिये लटूंगी यह मुझे मालू नहीं जाए ऐसा न कोगा, ऐसा न कोगा मा, देल या सवेर, एक दिन आएगा जब तुम अभी मान से सर उचा करके कहोगी धर्मेश मेरा बेटा है मा, सेवा और साधना के लंबे रास्ते पर अभी तो मेरा सफर शुरू हुआ है लेकिन जीमिन के लंबे रास्ते पर मेरा सफर तो ख़तम होने वाला है मा, मा मैं तुझे कैसे समझाओंगा शैर उजर जाते हैं तो फिर से बस जाते हैं मगर दिल मा, सेवा थापनगा ख़तम है वाला है वाला है मा, सेवा थापनगा वाला है साथ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है कर दो ГОВОРИТ НА ИНОСТРАННОМ ЯЗЫКЕ साफ, आपसे में ये कोया पेशिंट आया है? दैसल जी हम बैठ से, नोक्टर, जी, अशीर रखिए, मेरा नम राम है और ये मेरी पत्मिसीता, जानता हूँ, जानता हूँ, वो कैसे, जी, राम की पत्मिसीता ही हो सकते है, ये चरहा, डॉक्टर, हमारी शादी को सिर्फ तीन वरस हुए है, और ये देखिए, वो परवाले को नाइंसाफे भी सुची, तो कैसी सुची, मुझे कैंसर है, कैंसर, आपने इसके इलावा भी कोई टेस्ट करवाया है, जी, हर डॉक्टर यही कहता है, कि मेरा मर्जला इलाज है, डॉक्टर, जी, हम यहाँ इस भरोसे पर आए हैं, कि आपके इलाज से ये ठीक हो जाएंगे, मैं आपके भरोसे कि इलाज रखते हैं, कि मैं भी आता है, गुद मॉर्निंग, डॉक्टर मोहन, मैं डॉक्टर धिमेश बोल रहा हूँ, कैंसर के एक एडवांस केस के बारे में आपसे मश्रा करना चाहता हूँ, जी हम, फारण आज है, थैंक्यू डॉक्टर, मैं आपके इंतिजार करूँगा, और अशनक्ताव माउत्टीम, क्या रिखता ह। जी होएँ, कि झार रहते हैं इन क्वारे में पुमना करे प्रिक्शन की बारे में आपसे साथ का रहाँ, एँ भी आसके आपसे साथे एक पूंदावाँ, ये स्टेस अचू घ्रहज कि अफे साथ नगू जर झाल यहां कोई नहीं तेरा मेरे सिवा कहती है जूमती गाती हवा तुम सब को छोड़ कर आजाओ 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 तेरे मन की उलजने सुलजाना चाहता हूँ तुम्हें आज से अपनी मैं बनाना चाहता हूँ मन के सुनहर मंदिल मैं बिठाना चाहता हूँ यहां कोई नहीं तेरा मेरे सिवा कहती है जूमती गाती हवा तुम सब को छोड़ कर आजाओ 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 तुम सब को छोड़ कर आजाओ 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 बादल भी बन के पानी एक दिन तो बरसता है लोहा विजल के आज में एक दिन तो पिगलता है जिस दिल में हो मुहाबत एक दिन तो तरपता है यहां कोई नहीं तेरा मेरे सिवा कहती है जूमती गाती हवा तुम सब को छोड़ कर आजाओ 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 तुम सब को छोड़ कर आजाओ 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 बड़े चिला चिला किरें हैं इसको छोड से आज़ाओ, आजाओ, और खुद मुझे छोड़ कर विलाज चले जा रहे हैं. एक साल के लिए, कभी तुम्हें खयाल नहाता, में तुमाने बगहर कैसे रहूंगी. तो पगली है पगली, एक साल तो यू करकर गुजर जाएगा, बस पढ़ाई खतम करते ही चलाओगा, फिर हम दोनों होगे, सब कुछ हमारा होगा, होगा ना, क्यों नहीं होगा, तुम्हें शक है, ने, जड़ लगता है, किस बात का, वहाँ जो भी जाता है न, विलायत, एक म हम तो अपनी मेम साफ जात लेके जा रहे हैं, कैसे, कैसे, ऐ, ऐसे, अले, हमको दो, हमको दो, मैं खेला चला जाओँ, नहीं, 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 फिर मेरा ख्याल रखना, तुम भी मेरा ख्याल रखना, वह तो रहे गई, चला, Doctor, Doctor Mohan और Doctor Kanak रुछा आहा उन्हें उन्हें अंदा भेज़ को मेरा बिस्टुराम को बला लो, उन्हें कैना केलया हैं, यस, Doctor Good morning doctor. Good morning. Good morning? Good morning यह है मरीज का एक्सरे है इस धीपली एफेक्टे दे लोर लोग लुक अट इनलाज ग्लेंस यह राइट काफे अद्वांस केस है आपने ठीक कहा था जया आये राम बाभू आपने कोट और कमीज निकाल के यहां लेड जाएए मेरा ख्याल है कि मरीज की मवजूदा हालत में सिवाए ओपरेशन के कोई चारा नहीं और यह ओपरेशन पंदरा दिन के अंदर हो जाना जाएए लेकिन इस स्टेट पर ओपरेशन की महने आप समझते हैं डॉक्टर जा समझता हूं लेकिन मैं मरीज और डॉक्टर दोनों की तक्दिने अगर मुची हो तो आपरेशन काम्याप भी हो सकता है हो सकता है सीता देवी आपको इस आपरेशन पर कोई इतरास तो नहीं जी नहीं ओके डॉक्टर थैंक यू बहुत बेस्ट अफ्लाइब बिस्यों गुर्टर थैंक यू डॉक्टर डॉक्टर सहाब मेरे पती की जो हाले थे मैं अच्छी तरह जानती हूं लेकिन मेरी तक्जी अब आपके हाथ में है मैं अपनी तरफ सहर मम्किन कोशिश करूँगा सीता देवी मगर मेरे इलाज के साथ साथ आपके पती को भागवान की द्या की मुझरूरत है भागवान आखों से उचल है उसे मेरी खामोशियां पुकारेंगी आप मेरे सामने में आपसे भीक मांगती हूँ मेरे कुमकुम की रक्षा कीजेगा मैं आपको यकीन दिलाता हूँ मेरे फर्ज में कटा ही नहीं होगी बड़ी महरबानी डॉक्टर सहाब ये बात मैंने कभी सपने में भी नहीं सोची थी कि जिस हस्पतार में मैं पती को देकर पहुचूँगी वहाँ आप डॉक्टर होगे ये जी बित्ते फाक फशीता देगी बॉय कैस सर् इनने स्पेशल वार्ट तक ले जाओ मैं तो कहता हूँ सीता तुम भी घर चली जाती है तुम यहां बे आरामी होगी जी हां मर ही तो जाओंगी बे आरामी से तुम घर जाओ और सुनो कल सुबा साहब क्यों मेरे कपड़े यहां पहुचा देना अच्छा जी डॉक्टर ने कहा है जब तक मरीज हस्पताल में है वो यूं बैठेगा डॉक्टर ने यह नहीं बताया कि मरीज हस्पताल छोड़ने के बाद कहां जाएगा अपने घर जाएगा राम बाबू और कहां जाएगा आप बेफिकर रहे राम बाबू आज दस तारीख है और आज से ठीक पंदरवेरोस यनी 24 तारीख को मैं आपका उपरेशन करूँगा फिर आप बिल्कुल ठीक हो जाएगे डॉक्टर अगर मेरा उपरेशन आप कल ही कर दें तो नहीं नहीं राम बाबू इतने बड़े ऑपरेशन से पहले बहुत जरूरी है कि आपकी शहत काफी अच्छी हो जाए ताकि आप उस ऑपरेशन का मुकाबला कर सके आप लगनाह का रहने वाली हैं डॉक्टर लगनाहू आप बातें बहुत खूबसूरत करते हैं मैं नैनी ताल का रहने वाला हो रहा हम बाबू नैनी ताल? मेरी पत्नी भी नैनी ताल का रहने वाली है सीता देवी, आपके पती को मुकम्मल आराम की जुरूत है इसलिए ख्याल रखिएगा कि इनके रिष्टेदार आके परिशान न करें मेरा तो कोई इस्तिदार ही नहीं, डॉक्टर मैं छोटा सा था, मेरी माँ चल बसी और फिर मेरी शादी के एक बरस बात मेरे पिताजी कुजर गए अब ले दे कर हम नहीं दो हैं और हमारा कारूबार यहां है, इसलिए इस शेह में रहते है रहां बाबू, मैं चलूँगा थेंक्यू दॉक्टर हमें यह डॉक्टर बहुत पसंद आया सी था तुम्हें कैसे लगे? जी, जी हां, बहुत अच्छी आद्मी हैं अब आप लेट चाहिए न मेरी बिटिया क्या बिस्तरीय में पड़ी रहेगी? जी नहीं, घुमपर सकती है कैंसर का मर्ज दूसरी बिमारियों से बहुत अलग है और आजकल तो ऐसे इलाज निकलाए हैं कि अगर शुरू में पता चाल जाए तो मरीज को बचा लेना कोई मुश्किल नहीं आप अपनी बेटी के बारे बेफिकर रहेए लिलो लाज, जी हुदूर, इन्हें वार्ट में लेजाओ चला माप करा देवी अच्छा बेटी, मैं जाता हूँ लेकिन इस कमरे में तुम अके ली घबराओगी तो नहीं अरे का बात करा थो बाबू, इका भूर बंगला है का देवी, हमार थोबड़ा भूत जैसा लगा था ऐसा, तुम कौन हो जी भीज बोलने वादे मालिक वैसे तो हम तोहार चाकर हैं लेकिन इस हस्पताल में हमार का पोजीशन है, इस जानना चाहते हो तो भगवान की दया से हम रूपय में सव आठाना दागदर है बाकी रह गए कितने आने, पाउने आठ, तो वह हमार बड़े दागदर सहाब है कभव कभव, जब हमार बड़े दागदर सहाब की तबेत खराब हो था तो उका भगवान की दया से हम रही इंजेक्शन लगाते तुम्हें इंजेक्शन कौन देता जी? देखो भूलाओ, इस अस्पतलवा में खामखा की गुफ्तगु नहीं चलेगी अभव अभव तुम कहत रहे का हम जात हैं, तो अपना बचनवा पूरा करो और खिसको इहां से अच्छा बेटी अच्छा गया ए फुटा उठा थे अच्छा रानी, अब हम तोहार संग काईदे की गुफ्तगु करा थें तोहार नाम का है? मैनावंती बहुत अच्छी हमार नाम लल्लुलाल है तोहार बाली उमरिया का है? 19 बरस बहुत अच्छी हमार 21 बरस अच्छा सुनो तोहार आगे पीछे छोटे बड़े भाई भाहें नहीं कोई नहीं नहीं लाइन की लिए मतलब मतलब ली के तोहार बच्चे कितने हाईन मेरी अभी साधी नहीं हुई अरे तो भागयवान इसमें गरम होने की का जरूरत है साधी तो हमार भी नहीं हुई लेकिन देखो हम कितने ठंडे हैं बरफ का गोला अच्छा सुनो भागयवान तोहार बड़ो का मिजाद शरीफ कैसा है ये सब बाते इस भारम में लिखनी पड़ती है क्या अरे ना रे इई सब तो हम उबलिग मा पूछत हैं अपने लिए जरा तोरे नाइना देखें बाबाबा अरे इई का है क्या है तोहार अखियन मा हमार फोटो है अरे तोहार हूंभी का जब है बाबाबाबा अब तनिक नबजबा देखें अरे मरगवा शरीर में तनिक सरारत है क्या मदबली के हरारत है अच्छा समझ गवा देवी अकलमन को इसारा ही कासी हो थै हमार मदबली है कि अगर हमार सेवा की जरूरत पड़े तो हम का तनिक इसारा कर देना हम दरबज्य पे तोहार इसारे का इंतिजार कर थै अच्छा अच्छा तुम जाओ जहात है हाँ हाँ गिर्धारी वो सब सामान लेकर तुम हॉस्पिटल चले आओ क्या नहीं मिठाई खाने के उन्हें जाज़त नहीं है तुम सिर्क फल ले आना अच्छा में दवा नहीं पिएंगे नहीं पिएंगे यह नहीं पिएंगे यह दवा बहुत कड़ी है यह नहीं पिए सकते तु नहीं पिएगे जग ठपड मारूंगी सुच्छा बच्चों के साथ गुस्टे से नहीं प्यार से बात करने चाहिए यह बहुत जिद्धी लड़की है जिद्धी तुम हो जो हरोत कहती हूँ दवा पियो तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम सीता मेरा नम उमा तुम तो अपने मा के बड़ी अच्छी बिटिया हो ऑन्ती की बेटी बनेगी बनेंगी मगर यह जो सिर्से ना सिमरे पस्मत आने रेना अच्छा, अब अच्छी बेटी बनकर जल्दी से यह दवा पीजाओ ना अंटीजी, यह दवा बहुत करवी है अपनी आखे मून के, नाख बन करके गच से पीजाओ फिर करवी नहीं लगेगी मेची थी ना? अच्छा, अब तुम आराम करो, मैं फिर आओंगी मैं नहीं जाने देंगे मेरे पुस्ट खेह रहा हूँ अच्छे बच्छे, बड़ों का कहां मानते हैं, चलो, अब लेव जाओ उमा, उमा, श्लिपे, don't talk सीता डॉक्टर साहब, मेरे पती के दिल में आपके लिए बड़ी इसत है कैंसर का असर मेरे सारे बाएं फेवड़े पर हो चुका है डॉक्टर धरमेश कह रहे थे अगर ऑपरेशन हो जाए तो मैं भला चंगा हो जाओंगा मगर अंकल मुझे कुछ विश्वास नहीं है विश्वास का ऊपर ही तो इनसान जीता है रामबाबू लॉड जीसस का मेरवानी से साफ ठीक हो जाएगा धरमेश बहुत अच्छा डॉक्टर होता उसका हाथ लगने से ही मरीज लोग ठीक हो जाता ये मेरी पत्नी सीता सीता ये अंकल फिलिप यही अपना इलाज कराने आये है गौट तुम दोनों का जोड़ी बरावर रखे आप बैठी ना? हाँ हाँ सीता इने गरम-गरम हॉलिक्स बिलाओ नहीं बैटा हमारा प्रेयर का टाइम होता गौट ब्लेस जीओ हस्पताल के दूसरे मरेज़ों से मिलने गई थी यहां एक छोटी सी बच्ची है बड़ी प्यारी है अपनी बातन से उसने मेरा मन मुह लिया अगर ऐसी बात है तो हम उसे गोट क्यों ना ले ले क्यों जी? हम अभी उसे बुड़े हो गहीं क्या? हेलो राम बाबू गुड मॉरीं डॉक्टर गुड मॉरीं करिये तबीयत कैसी? तबीयत के क्या कहने बिल्कुल बलंद है और फिर हम दोनों को यहां हर तरह का आराम है यह जानकर मुझे बड़ी खुशी है डॉक्टर जी आप ने मुझे खाने पीने में तो कोई परहिस बताया नहीं इसका मतलब यह है कि जो मैं चाहूं खा भी सकता हूं न? बड़े शौक से अब बोलो सीता तुम तो कह रहीं थी कि डॉक्टर ने काफी चाय माना कर दी है माप करना राम बाबू, मैं भूल गया यह इंजेक्शन क्या है डॉक्टर? इससे आपकी तंदृस्ती बढ़ेगी मैं तो कहता हूं सीता यह इंजेक्शन यह का तुम भी ले लिया करो देखा डॉक्टर इन्हे अपनी सिहत का बिलकुल खैल नहीं है पहले से कमजोर भी हो गई है और कभी-कभी बेहुशी के दोरे पढ़ने लगे यह तो बहुत सीरिस बात है सिता देवी इसका इलाज भी से होना चाहिए यह तंदृस्त हो जाएं मैं आप ही आप अच्छी हो जाएं मेही तंदृस्ती का क्या कहती हो अब तो चला-चली का मेला है क्यों डॉक्टर? ऐसा क्यों कहते है राम बाबु मैं आपको यकीन दिलाता हूँ अभी एक पूरी जिंदगी है आप दुनों के सामने आप कहते हैं तो मान लेता हूँ लेकिन कैंसर कैंसर है डॉक्टर जी हाँ लेकिन विश्वास विश्वास है राम बाबु अच्छा तो फिर एक बात याद रखिए अगर मैं इस बीमारी से जिंदा निखल आया तो एक पांच लाक रुपय का चेक आपके टेबल पर रख रही घर लॉट हूँगा तो अभी से कलम और चेक बुक तयार रखिए और यह समझ दीजिए कि आपका पांच लाक रुपया आपसे बिछर गया एक बात कहूं शीता अगर डॉक्टर का यह विश्वास सच निकला तो अपने पांच लाक तो गय समझो क्या गय रहे है आपकी जान सलामत रहे रुपय का क्या है जिसके पास रुपया नहीं उससे बूचो रहे जान सो थो सबके पास है अर्भी तुम से बात करना भी सुमिन मैंयन नौवय काखात Rainbow शारा समाजा क्यो और आप खुनी चाहरा नमस्ते मालिक नमस्ते के धाय, मालिकन ये लीजे तस्वीर ज़र हम भी देखें? ये मैंने मंगवा ही है अपने दिये तो फिर ये कोई खासी तस्वीर होगी जिसे हम नहीं देख सकते अच्छा सीता, तुम जैसे देवी ऐसे ही देवी और देवता की पूजा कर सकती है इन दोनों की चाया मैं नाखों में भी देख सकती है सच हाँ, हाँ याद न जाए बीते दिनों की जाके ना आए जो दिन दिल क्यों बुलाए उन्हे दिल क्यों बुलाए बीते दिनों की जाके ना आए जो दिन दिल क्यों बुलाए उन्हें दिल क्यों बुलाए दिन जो पकेरू होते पिंजरे में मैं रख लेता दिन जो पकेरू होते पिंजरे में मैं रख लेता पालता उनको जतन से मौती के दाने देता सिन से रहता लगाए याद न जाए देते दिनों के जाके ना आए जो दिन दिल क्यों बुलाए उन्हें दिल क्यों बुलाए तस्वीर उनकी छुपा के रख दूं जहां जीगा है तस्वीर उनकी छुपा के रख दूं जहां जी चाहे मन में बसी ये मूरत मन में बसी ये मूरत लेकिन मिटी न मिठाए कहने को है वो पराए याद न जाए दिल क्यों बुलाए उन्हें दिल क्यों बुलाए याद न जाए दिल क्यों जाए दिल क्यों जाए दिल क्यों जाए दिल क्यों जाए कि अधिए दिल क्यों जाए दिल क्यों जाए डॉक्तर राम बाबू आई आई ये राम बाबू मत कहिए डॉक्तर अब तो सिर्फ राम कहिए हम तो दोस्त हो चुके हैं क्यों नहीं क्यों नहीं बैठी न मैं तो यूहीं चलाया दॉक्तर बैठे बैठे उकता गया था मैंने सोचा आप से कोई किताब मांग लूँ पढ़ने के लिए मगर मेरे पास सिवाए डाक्तरी की खुश किताबों के और क्या है राम डॉक्तर कोई मैगजीन वगदर नहीं आपके पास ये मैगजीन ले लू जी मेरा मतलब इसमें क्या रखा है ये तो पुराना है मैं आपको नया मगवा देता हू डॉक्तर में लिए नया और पुराना क्या मुझे तो वक्त काटना है इसे ही पढ़नूंगा आप आराम कीजिये, मैं चलू सीथा इंतजार कर रही होगी कहाँ चलेगे पीजी, बोल्टी निया धुनती पिर रही हूँ डॉक्तर धमेश क्या किताब लेने किया था, ये मैगजीन मिला अच्छा आप जल्दी से पीली जे, वरना थंडी हो जाएगी कहाँ दो इतनी खूशूरत रात है यहां बैठके बात्सीत करेंगे ना ना यहां मत बैठी है क्यों वह उस पढ़ रही है सर्दी लोग जाएगे मैंने स्वेटर तो पहनी हुए है ना ने आप दो चलिए ना अचला उचलाग। पहात्ता है अचलाग गृताओ ? फकलाग मैसीन तो बाओ समते इतने विव गषित लोगता है या यहां मेलाग। है इतना स्वेग विगन्त मेलाग जाएग चल्वान लोगता है हैं मुझे गुठीज honest Сам कर दूब है कर दो कर दो मैं तेयार हो गया दॉक्टर, चलिए, चलिए सीता, मैं कोबाल्ट ट्रीटमेंट के लिए जा रहा हूँ, दस मिनत में लौट आओंगा नहीं, रामभाव, कम से कम यह घंडा लगेगा मैं नई सेरे से आपके सारे टेस्ट लिया चाहता हूँ यह को मैं पसारे लिए? लाओ तुम क्या ढूंडता पिरता ललूला? अरे अंकलवा जी, ऊई छोटी सी आपक, जी का उमा कहा था है दबाई देखते ही न जाने कहा फरार हो गई, हम उकसुबा से ढूना था है समझे, मगर वो आज हमारा कमरे में तो नहीं आया होता ससुरी इहा नहीं आई तो फिर कहा गई? इधर ही किधर होगा, तुम उसको उधर ढूंडा इधर आएगा हमारा पास तो हम समझा बुजा कर तुम्हारा पास ले आएगा ठीक है, तो फिर हम माइना बंती के कमरे के सामने ड्यूटी भरा थाए उनका उहां भेज देऊ जरूर जरूर अंकर जी गुट हेवन्स तुम इधर में चुपके बैटा होता मैं आपसे नहीं बोड़ेंगी मेरी आउक्ती कट्टी मगर हम तो कुछ मिश्टेखने की होता बैटी आपने अभी कहा कि मैमा को दवाई पिलाने के लिए लाउगा मिने सब सुन दिया कट्टी कट्टी अंकिछी कहां चलीगी इंथी तुम आज मुझे बहुत काम था साथ आलिक अमने में फीले पंट रहे ना बच्चों की तरह सित करके के दवा नहीं पेंगे मैंने जब उनको ड़ाया के दवा नहीं पेंगे तो बगवन आपके अंके निकालकर उपर आस्मान पे लेजाएगा तो जैड़ के उनने दवा पी यह सारी बातें जो तुमने कहीं सब छूट थी ना हाँ पर आंटाची अपने ज्यादा जूट नहीं बोलेंगी आज से छूट बोलना बंद समझ में आया? देखो मैं तुम्हारे लिए सेव लाएंगी इतने सारे लिख्यों? तुम्हारे खाने के लिए अगर मैं खालू? तो तुम्हारे से ही तो अच्छी हो जाएगी फिर? फिर तुम खर जाओगी नहीं आंटाची मैं नहीं जाओगी फिर ठरूँगी क्यों गुडिया? मेरा गर नहीं है आंटाची ओमा? नमस्ते बहन जी, मेरा नाम सीता है बैठी नाप आप ये बिटिया बहुत प्यारी है मा, ये आंटी जी भी बहुत प्यारी है सच? तुम दरा आपसे मैं बाते करना मुझा बहुत काम करना है आपसे मिलके मैं बहुत खुश हुई आप भी मेरे पती बीमार है उनकी देखभाल के लिए मैं यहां रहती हूँ मेरी बच्ची का भी खैल रखीगा इसके सिवा दुनिया में मेरा और कोई नहीं है मुझा भागन के पास तो इतना समय भी नहीं होता कि आके अपने बच्ची को देख सकू ऐसा क्यों? क्या बताओ बहन इसके पिता मेरी शादी की कुछी महीनों बाद पर लुख सिदार गये इसने तो अपने पिता का मुझ भी नहीं देखा बेचारी मैं लोगों के घरों में रोटिया पकाके तो रोटि कमाती हूँ डाक्टर साब ने हम गरीबों पर इतनी बड़ी दया की जो मेरी बच्ची को इधर रख लिया पिना पैसे हिलाज कर रहे है आप उमा का फिकर बिलकुल मत कीजेगा मैं उसका पूरा ख्याल रखूंगी भगवान आपके पती को अच्छा कर दे वो अकेले होंगे अब मैं जाती हूँ अच्छा आटी बी अच्छा उमा कहा हो? यहाँ इधर प्यारी सी गुरिया आंच्छी जाटा हमारे होते हुए आपको ये काम इस बच्ची से नहीं लेना चाहिए आंच्छी नहीं से चाड़े कहाँ बाइचा आपके रहती फिर कभी किया तो? क्या को रहती? डफ्टर सहाब से शिकायद कर दूगी कॉस हो देखिए आपको किसी चीज की जरूवत हो तो घंटी बजा दीजिए हमेंसे कोई न कोई आ जाएगा हाँ हाँ तुम आपकी आइस्टा आइस्टा तुम इस कंदे से जाती है यह नहीं? ठाटा मौसी मौसी क्या है? सुना है जो इस शहर में बीमार पड़ता है उसको इसी हस्पताल में लिटा देते हैं वो लेटने लिटाने की जगा का उंसी है? जरा भीरे बोलो क्या चाहते हूं? जरा उंचे बोलो अच्छा बोलते हैं नए गाह में पंदत बथूराम है ना उसका लड़का सहर में नोपरी करता है उसी के पडोस में हमें चाहते है इले लुनाग, देखो यह क्या कहता है रहो था इला यहां आवा अरे यह का है सारा कराफट मार्केट सर पर उठा लाए हो काउन हो तुम? एक नाच कीर्तन कीर्तन? तो देखाओ इस हत्पतलवा के आग एक मंदिर है उहां जाके कीर्तन करो अरे मेरा यार यह तो मेरा नाम है ऐसा? हाँ इस हत्पताल में हमारी प्रिये पृतमा है कौन है वो बदनसीर? मैना बंती मैना बंती कमरा नंबर पच्वा इना ही होई सकाथ अरे भाया वो तो मेरी होने वाली बिब्बी है देखो भाया आप मैना बंती से नाहीं मिल सकाथ क्यों? देखो अभी चार बज गए है मरीजों के मिलने का बखत खतम होई गवा मैं तो भीज कोल से आ रहा हूँ मिलने का कोई चार शानस नाहीं मैं तो अपनी मैना बंती को मिले बख्या नहीं जाओंगा मैना बंती मैना बंती के दर्शन थियूंगों नहीं जाई सकाथ नहीं अच्छा कोई बात नहीं इससका मतल़ा समझा थो जबर though जब जबिम करा नहीं गव्लबाद महीं करना है नहीं, आओ मैना बंति, यहो मैना तनी किदर देखो मैना बंति मैना बंति हट हट देख क्यों न आया तुम आजी देख तो मैं तेरे लिए क्या क्या लाया हूँ तुम कब आये? आज ही उदर सूर्य देवता आकास से ढल रहा था और मैं तेरे पास आने के लिए सहर में चल रहा था गाउ में सब अच्छी है ना अरे वा तुने मेरा हाल तो पूछा ही नहीं मैंना वंती मैंने तेरी बीमारी की ख़बर सुनी तो मेरे दिल पर छुरियां चलने लगी उदर तेरे बाप ने हमारी तुमारी साधी का महुरत निकाला और इदर बीमारी कहां से आ गई अच्छा हुआ बीमारी आ गई मतलब मतलई के साधी में बीमारी से मज़ा किरकिरा हो जात है क्या किरकिरा मैंना बंती मैंना बंती अगर हो सका तो अपनी जबीने भी बेग दूँगा यह सब ठीक है जाओन है ताओन मगर अभी गुफ्तगु का वखत खतम होई गवा अब खिसको इहां से अच्छा मैं ना वंती मैं जाता हूँ तो कल फिर आ जाओंगा अच्छा देखो परदेश है अपना ध्यान रखना तु भिगर ना करियो ओ चैला जब कल तुम आही रहे हो तो कराफट मार्केट से कराची का हलवा और कास्मीरी सेब लाकर हमारे हाथ में थमा देना अरे हमार मुखडा का देखा थो उनका जरूरत है उनका सहत का वास्ते सहत का वास्ते कराची का हलवा और कास्मीरी सेब नहीं समझे देखाओ गोल गोल और लाल लाल डॉक्टर सहब आप हर वक्त हस्पताल में रहते हैं उकता नहीं जाते हैं नहीं राम बाबू दूसरों के सुख और आराम की देखवाल में कुछ अजीब मज़ा है वक्त कब गुजर जाता है कुछ पता ही नहीं चलता दिमेश मां जीते रहो बेटा जीते रहो कैसे हो अच्छा मां डॉक्टर सहब हमें अपनी माताजी से नहीं मिलवाईएगा मां ये राम बाबू है और ये इनकी पत्नी है सीता ये अपने इलाज केली मेरे पास आये मेरे बेटे के हाथ में शिफा है तुम बहुत जली अच् किरवाद दो कि सीता और राम की जोड़ी हमेशा बनी रहे जीती रहो बेटी सदा सुहागन रहो आप बेटी न धरमेश में तेरे लिए क्या लाई हूँ क्या लाई हो मां रबडी तुझे बहुत पसंद है न जुरूरी टेलिपन है आपके लिए मां मां भी आता हूं डॉक मां हो तो ऐसी हो बेटे के लिए रबडी लाती है और करूं भी क्या धरमेश को तो मां के पास आने की फुरसत ही नहीं उसके लिए तो हस्पदाली उसका घर है एक बात कहूं मांजी आप डॉक्टर धरमेश की शारी कर दीजिए फिर देखिए कैसे भागे भागे खराते है क्या बताऊं बेटा मेरे धरमेश का तो हर सौधा जीने मरने का सौधा है एक लड़की उसके जीमन में आई और मों माया के जूटे खेल खेल कर ऐसी गई कि मेरे धरमेश को भी साथ ले गई बस उसके बाद मैं अपने बेचे को पान ही सुझी प्यार तो माजी आज के कुछ दिल लगी हो गया है ना जाने कितनी जिंदगी ऐसी तरह बरबाद हो जाती है देखो ना उस लड़की ने मेरे बेटे से प्रेम किया और किसी दूसरे से ब्या कर लिया हां माजी लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि डॉक्टर उम्र भर कमारे रहेंगे उन्हें शादी करना पड़ेगी हम उन्हें दूरूर समझाएगी अगर तुम लोगों के कहने पर राजी हो जाए तो मैं सारी उमर तुम्हारा ऐसाल मानूगी हम पूरी कोशिश करेंगे माजी अच्छा शाम सर पर आ गई है मुझे मंदर भी जाना है और धर्मेश माजी उसे तो मिलकर ही जाओंगी अच्छा बैठो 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 अच्छा बैठो नमस्कार सीता देखो जिन्दगी भले आद्मियों को भी क्या-क्या रंग दिखाती है हर इंसान की अपनी तक्दीर है उसे कौन बदल सकता है तक्दीर नहीं सीता ये एक लड़की की बेवफाई है प्यार किसी से शादी किसी से डॉक्टर का खयाल आता है तो मुझे बहुत अफसोस होता है ऐसे पढ़े लिखे आदमीन नजाने एतबार कैसी किया ऐसी और पर जिसके लिए प्यार दिल लगी और खेल था नजाने उस लड़की के क्या मजबूरियां थी मजबूरियां? नहीं सीधा ये बात मैं नहीं मानता अगर डॉक्टर से उसका प्यार सच्चा था तो फिर वो अपने पती से बहुत बोरा मजाग कर रही है और अगर उसका प्यार अपने पती से सच्चा है तो फिर वो डॉक्टर से खेली खेल रही हो ऐसी एक औरत के हाथों बरबाद होकर एक सियाने ने कहा है काले चोर का इतबार कर लेना औरत का इतबार कर भी ना करना सीधा योने लगी? मैं तो बात से बात कर रहा था पगली तुम तो एक देवी होसी था एक ऐसी देवी होसी था के मुझे दुख होता है इस ख्याल से भी के औरत का कोई और रूप भी हो सकता है में एक तमाम जिंदगी को तुम से फखर है सिता, तवाम जिन्दगी को तुम से पहर है. को दिता है? को दीव का नशती है? सेव का सरवा कि तू का किस ने दिया है तीत आंटी जिले पर मुझे का अच्छा नहीं लगता तू का अच्छा लगता है अरे हम आउको तो मुफत का खाने की आदत होई गई है तनिक ठैरा देखने है कोई नहीं जो देखाओ तुम साच्छ मुझे नहीं पियोगी ने तो फिर हम इसका इंक दगाने है हाँ देखो हम पी जाएंगे देखाओ तुम से रोगी तो नहीं नहीं अरद का नहीं बच्चा तो उसका संग दुनिया हो तुम हमका मुसीबत में नहीं डाल दखी हो तो हम तुपीध है अचा अला का उल्ला बनाया अले ओ मा, क्या हुआ पेटी खबरदाजी होहां बैठा, इहाँ आवा अंकल ऐसी का मा रहीगा अरे चोटा बच्ची, तुम इसको डरा था क्यों? अरे का बता है अंकलवा जी, हमका सेव का सर्वत कही के कड़ भी दबाई दे दी तुमने पेजूँ? है? ठीक तो बोलता बच्ची, इसने तुमको कुछ भी दिया, तुम पिया क्यों होता? गलती होई गई, अपने हातों अपने पायर पे कुल हारी माल ली, लेकिन हमका का ख़बर, इस बंदरीया आईसी सारा आराज करेगी बंदर तुम हो, यह तुम की कज़र है? नहीं बेटा, बड़ों को ऐसा नहीं बोलता हूँ देखा था अंकल बा, अरे हम तो हार शिकायत दागदर बाबू से करदा ही डाक्टर से शिकायत बोलेगा तो उल्टा सजा तुम ही को मिलेगा तुम पेशेंट लोग से कुछ भी लोकर कैसा करता पिता? अरे तो हम खुद ही फाज गए अरे बेटी, हमार बिटिया, हमार मुनिया देखाओ, अभव अभव तुमने जो अंकल बाचा कहा है न, इस सब दागदर बाबू से नहीं कहना आवा, अरे आवा मैं नहीं आवा, इसको हमारा पास रहने तो, तुम जाओ जाथाए, हम और मुनियो, हमार नावखरी की पालन हो आव, माफ करा अंकेजी, आप मेरा बहुत सब्सक्राइए इसलिए बाटरी ले जाओ डॉक्टर अगर आपको जल्दी ना हो, तो क्या मैं आपसे पांच मिनिट बात कर सकता हूँ? क्या है रंग? बेचिए शुक्रेव डॉक्टर, अगर मैं आपकी जाथी जिन्दगी के मतलिक कुछ पूछँ हूँ, तो आप बुरा तो नहीं मानेंगे नहीं तो आपने भी तक शादी नहीं की इसलिए रांग के मैं डॉक्टर हूँ और अपने पूरी जिन्दगी से हस्पिताल को दे चुका हूँ तो क्या आपकी ख्याल में दुनिया के तमाम डॉक्टरों को ब्रमचाली रहना चाहिए? मैंने ऐसा तो नहीं कहा, बस अपना अपना ख्याल है होगा, लेकिन मुझे ऐसा मालू होता है जैसे आपके दिल में कुछ और, जबान पर कुछ और नहीं रांग, मैं सच कह रहा हूँ नहीं डॉक्टर आप सच नहीं कह रहे है, सीता ग्वाह सीता, तुम्हीं डॉक्टर से इनकी शादी ना करने का कारण बताओ हाँ, हाँ, कल जो इनकी माँ जी कह रही थी, मैं बोलूगो तो शायद ने यकीन ना आए माने मेरे बाले में क्या कहा डॉक्टर, ऐसा मालू होता है, तुम्हें किसी लड़की से प्यार था मेरी जिंदगी की बीती बातें सुनके क्या करोगे रांग क्या करूँ डॉक्टर, मैं तुम्हें अपना अच्छा दोस्त भी समझता हूँ, तो क्या ये मेरा फर्ज नहीं कि मैं अपने दोस्त की खुशी और गम में उसका साथ दूँ तो भी किसी से प्यार था न, डॉक्टर हां, क्या वो भी आपको सच्चे दिल से प्यार करती थी, उसका प्यार जूटा होगा, धोगा और फरेव होगा नहीं नहीं रांग, ऐसा मत को, वो देवी थी, उसका प्यार सच्चा था उसका प्यार सच्चा होता डॉक्टर तो क्या वो किसी और से शादी करके आग की जिंदगी यू खराब करती है रांफ इसका मेरे पास कोई जया है डॉक्टर डॉक्टर नहीं क्या बादा सितादेवी मैं आफसे आपके बारे में कुछ कहना चाहती है कौहुं आप शादी क्यों नहीं कर लेते आप शादी कर लीजे इस बात का जवाब देने से पहले एक सवाल पूछ सकता हूँ मैं जानता हूं सीता मेरा तुम से ये सवाल पूछना शायद पाप है क्योंकि तुम किसी दूसर की पत्नी हो तुम्हारा और तुम्हारे पत्ल का बिलकुल धूप छाओं का ससाथ है अपने दिल की गहराईयों से मैं ये भी चाहता हूँ कि दुनिया का हर वो सुख जो किसी को नहीं मिला वो तुम्हे और राम को मिले मैं अपने आपको खुशनसीब जानूगा सीता अगर मेरी कोश्चों से तुम्हारी जिंदगी के हर एक लम्हे में हजार हजार मुस को राटे से मटाएं लेकिन एक सवाल है जो दिन रात अंगारे की तरह मेरे सीने में सुलगता रहता है उसका जवाब सिर्फ तुम दे सकते हैं उसीता तुम वो सवाल आप जरूर पूछिए मेरे जवाब से अगर आपको जरा भी शान्ती मिल जाए तो मैं समझूंगी मैंने जो नाइंसाफ भी आपके साथ की है उसके प्रैश्चित का मुझे मौका में क्या सीता मौफ करना मैं तुम्हें बीते दिनों की याद दिलाने लगा हूँ याद है तुमने कहा था तुम मेरे स्वा किसी और से शादी नहीं करो की ये भी कहा था कि तुम मेरे सांसों में समा चुकी हो मेरी जिन्दगी का एक हिसा बन गई और दुनिया में तुम्हें मुझसे कोई अलग नहीं कर सकता सीता, ये थी तुम्हारी जिर्ट जिसे मैंने चक्टान से पिस ज्यादा मस्बूट समझा सिर्फ इतना बता दो, ऐसी कौंची भूल कर दिन्याने जो तुमारी नजरों से गिर किया जोक्टर मुझसे तुम छिंगई, मेरा प्यार छिंगया, अगरा सभी कुछ छिंगया मुझे बस इतना बता दो, कहीं मुझसे वह इज़त नहीं छिंगई, जो मेरे लिए दोहरे दिल में थी आप मुझसे मेरी नफरत और अपनी इज़त का हिसाब मांग रहे हैं तो सुनिये, मैंने आपसे एक पल के लिए भी नफरत नहीं की और जो इज़त मेरे दिल में आपके लिए शादी से पहले थी, वही अपी है, हमेशा रहेगी मेरी कारण आप जिंदेगे भर के लिए उदास हो गए, यह मैं जानती हूँ लेकिन आपसे बिच्छने के बाद तल्दीर ने मुझसे क्या खेल खेले ही आप नहीं जाता हूँ यही तो मैं जानना चाहता हूँ जिता, यही तो मैं जानना चाहता हूँ एक दिन उस बैंक में जहाँ मेरा नेक और बुढ़ा बाप काम करता था तीस हजार रुपों की चोरी हो गई और उसका इंजाम मेरे खरीब बाप पर लगाया गया फुलिस उन्हें गिर्टार करके ले गई और फिर हालात कुछ ऐसे हो गए कि उनका जेल जाना यकीनी हो गया उस वाक्त राम के पिता जो इस बैंक के डिरेक्टर थे हमारी मदद को आगे बढ़े उन्होंने कहा कि अगर सीता का बया उनके बेटे राम से हो जाए तो यह तीस हजार का गायदा पूरा कर देंगे और फिर राम की शादी हो गई तीस हजार रुपए से खरीदी ही सीता के साथ है ना सीता यहां तो बेटियों को ब्याने के लिए रुपया दिना पड़ता है फिर राम जैसे खुशूरत अच्छे नौजवान की शादी है ता रॉक्टर साहब यह तीस हजार रुपए जानते थे के राम को कैसरे सीता लेकिन राम को इस बात का कुछ भी पता नहीं था और अचानक मैं एक दुराहे परा खड़ी हुई जहां एक तरफ मेरा प्यार मेरी खुशी थी और दूसरी तरफ मेरे बाप की इज़त मेरा धन धन के रास्ते पर चलकर मैंने आपसे कोई बुराई नहींगी किसी से कोई बुराई नहींगी आप, यहां, सीता, दुनिया में ऐसी बहुत सी बाते होती हैं जिने इनसान देखकर हैरान रह जाता है मेरा मतलब है, आज आप भी भगवान का नाम लेंगे और क्या इनसान का जब इनसान पर से विश्वास उठ जाता है तो वो उसे भगवान के चरणों में ढूलता है यही बात है ना तुम भगवान से अपने लिए प्रात्ना कर रही थी या मेरे लिए अपने लिए यह के मेरी मांग सदा भरी रहे अगर भगवान हम इनसानों की सुनता तो यह दुनिया दुख सुप का खेल नहीं होती यह अब क्या कह रहे हैं क्या कहना चाहते हैं मैं समझी नहीं नहीं समझोगी दुनिया एक एक अजीब पहेली की सूरत है सिता ना समझी जाती है ना समझाई जा सकती है डाक्टर साब इसकी सेहत अब कैसी है फिकर मत करो भेन अठारा तारिख को मैं इसका ऑपरेशन करूगा तरी यह बिलकुल अच्छी हो जाएगी अठारा तारिख क्यों कुछ नहीं मुझे ऐसे ही खयाल आ गया सोला तारिख किसका जनम दिन है अले अले हमारी बिटी का जनम दिन है क्या हम अपनी बेटी का जनम दिन मनाएंगे धेर सारे खिलोने लाएंगे अच्छा तेंक्यू तेंक्यू अब सोजो बिटा शाबाज आंटीची जीतिरो मेरी कुरिया देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ यह सब मेरे लिए अंटीची सोला ताविट मेरे जनम दिन है सेज आप क्या लाओगी जो तुम चाहो अच्छी सिफ्राग तुम्हारे जैसी कुरिया मा तुम क्या लाओगी मैं मैं तुम्हारे लिए यह प्राथ में लाओगी कि मेरी उमर तुम्हे लग जाए सीता देवी मैं आपके लिए टॉनिक लाया हूँ इससे आपकी सहत अच्छी हो जाएगी इसकी जरूरत नहीं डॉक्टर सहाब मुझे अपनी चिंता नहीं है आप भले ही अपनी चिंता ना करें मगर आप मेरी फिपर करना छोड़ दीजी उससे तकलीफ का इलाज तो नहीं हो जाएगा लापरवाई से सहत और खराब हो जाएगी आप तो बस उस खतरे को दूर कर दीजे जो दिन रात मेरी जान खाये जाता है सब ठीक हो जाएगा सिता जी आप ये नहीं डॉक्टर साहब मुझे इसकी जरूरत नहीं मैं माफी चाहती हूँ मैं माफी जरूरत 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 ये क्या हो रहा है? हटी छोड़िये न आपने उसे क्यों नहीं कहा? ये कैयों करता जरूरत झ्ब्छुपूनी हुआ झाल झाल मट्ट सहाब सीता मेरी तस्वीर लटा दीजे सीता सीता तुम्हारे चले जाने के बाद बस तुम्हारी परचाई ही तुम्हेरे पास रह गई है तुम उसे भी क्यों छीन लेना चाहती हूं मैं आपसे कुछ छीन भी सकती हूं यह सुनकर मुझे होसला हुआ कि आप मेरी मजबूरी का जरूर ख्याल करेंगे मैं किसी और की पत्नी हूं डॉक्टर सहाब मेरी परचाई भी किसी दूसरे इंसान के पास नहीं रहनी चाहिए सीता परचाई एक कावज पर है जिसे अमानत मानकर वापिस किया जा सकता है या किसी बाप की निशानी समझ कर मिटाया जा सकता है लेकिन उस तस्वीर और उस पर चाहिए का क्या करोगी जो मेरे दिल और दमाग पर एक कभी न उतरनेवाले नशी की तरह चाहय हुए उस याद का क्या करोगी, सीता जो मेरे प्रानों को अपने साथ लेकर बार-बार बीते हुए समय की तरफ लबकती है जो दिन राज मुझे तडबाती भी है और भली भी लगती है बोलो सीता, उस याद कोई मुझे से छीन सकती हो तुम मैं आपसे क्या-क्या नहीं छीन चुकी, जब और कुछ भी छीनूंगी मैं तो एक ऐसी भिकारन बन गई हूँ डॉक्टर सहाब जो बार-बार एक ही दर्वाजे पर आती है और हर बार ये शर्ट बांद कर सदा देती है कि कोई ना कोई अनमोल चीज लिए बिना, मैं नहीं टलने वाली डॉक्टर सहाब, उन बीते हुए दिनों की हर याद मुझे वापस देती जी काश मैं ऐसा कर सकता सी था जिन्दगी के रूप और छल में खुकर, मैंने तुम्हे भूलने की लाख कोशिश की मगर ना काम रहा मिलना और बिछ़णना तो जिन्दगी के दिन रात है और जिन्दगी के दिन रात मुझ पर कैसे गुजटते हैं तुम जानती हो दिन जाने लगता है तो मुझे रात के हुगा लेकर जाता ह। रात बिदा होने लगती है तो एक नए दिन के हाथों सौप जाती है और ये दिन रात, एक दूसरी से यही कहते हुए चले जाते हैं इस लाश को वक्त के रास्ते पर एक मंजिल और आगे ले जाओ ये इनसान हाल ही में मरा है, लेकिन इसकी चिता बरसूंबाद जरेगी डॉक्टर, इनसान जो जिन्देगी में खो देता है, उसकी तलाश किसी उंचे आदर्श में करता है और ये तलाश कभी नाकाम नहीं होती, क्योंकि हर उंचे आदर्श एक गंगूत्री है जो सुख और शांती की पवित्र गंगा को जनम देती है आप मुझे खो चुके हैं, लेकिन आदर्श की पवित्र गंगा के साथ आपकी जीवन धारा भी तुझा मिली है ये तो सोचिए, आपके आदर्श की रोशने कहां से कहां तक पहुंच सकती है कितने ही जिंदगी आप मौत की मुझे से बचा सकती है अगर ये सब कुछ मेरी वजह से, मेरी याद की वजह से नमुम्किन हो जाए तो मैं क्या से क्या बन जाती हूँ मैं आपकी दुश्मन बन जाती हूँ आपके आदरश की सारी इंसानियत की दुश्मन बन जाती हूँ डॉक्टर साहब, आपको मुझे भला दे नहीं होगा कैसे सीता, कैसे जैसे मैंने आपको भला दिया उस एक पल में जब पवितर अगनी के सामने बैठ कर मैंने अपना हाथ एक अंजान आदमी के हाथों में सूप दिया मेरी बीती हुई जिन्दगी की हर याद, हर सपना, हर बात उस आप की लपेट में आकर हमेशा के लिए चल गई वही पवितर अगनी, एक सिंदूरी जोद बनकर मेरी समलाई हुई मांग में तमक रही है हौरत का दिल एक मंदिर है, जिसमें एक ही भगवान रहता है और वो है उसका पती मेरे ही तमारी प्रस्वेर लो सीता, अपने जीवन के महान यग्य, मेरी यागों के आहुती भी डालते कर दून रहम, मेरी भी में बनकर मेरी घुक्तों के आहादा कर दको एक działaी हूरनस्ता होगन के एका धरे ग है बhmen क donaSi लोमट थंध मेरोiste जल्दी चलिए, मिया सिंगा में बहुत साथ हो रहा है नर्स, मार्फिया वन फोर्थ ग्रेंग, कुछ प्लीज ऐसा दर्थ पहले कभी हुआ? नहीं, डॉक्टर साथ, पहले कभी नहीं हुआ राम, राम, हसाल खुराम? डॉक्टर, डॉक्टर में मजांगा दॉक्तर राम मैं नश्घ्शन लगाता हूँ, तो अभी ठीक हो जाओगे परशान मत होँए, परशान मत होँए ठीजा मत कीजिया? टेंसर के पेशन के कभी दर्द होता है लेजा सह हुआ रहा हुआ रहा हुआ रहा हुआ झाल उसे जख प्मटोर दो यहा हुआ मैं पेड़ आपे हुआ झाल राम तुम नमस्ते डॉक्टर आधी रात गया आया हूँ उमीद है आप मुझे मुझे मॉफ करेंगे कोई बात नहीं आओ अब तवीद कैसी है? में तवीद के मुतलिक आम उसे बहतर जानते हैं डॉक्टर मेरे बारे में तुम सच्छा आज कह डाली है तो क्या आए तक मैं तुम से जूट कहता रहा है? नहीं, डॉक्टर, मेरा ये मतलब नहीं लेकिन हो सकता है कि मेरा दिल रखने के लिए आप मुझे उमीद दिलाते रहे हों ये हो सकता है न, डॉक्टर? मैं समर्ण नहीं सका, राम, तुम कहना कह जाती है डॉक्टर, अगर मेरा उप्रेशन हो जाए, तो मेरी जान बच जाएगी सच सुनने के मुझ में हिम्मत है, मैं कमजोर दिल नहीं, डॉक्टर बोली ये आपका दिल क्या कहता है मुझे पूरा विश्वास है, राम, तुम बच जाओगे डॉक्टर, आपका विश्वास तो है, लेकिन आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि मेरी हालत काफी खतरनाक है राम, मुझे मौत से कोई घबरहाट नहीं, डॉक्टर क्योंकि जिन चीजों के लिए लोग तरसते हैं मुझे अपनी छोटी सी जिंदकी में सब मिल चुकी है दौलत, इस्जत, और खुशी और एक देवी जैसी खुशूरत पत्नी जिसने आज तक मुझे सिर्फ सुख ही सुख दिया है मेरी सेवा की है, मुझे प्यार दिया है और वो भी ऐसा के शायद मुझ पर एक दुनिया रश्क करती होगी डॉक्टर राम, तुम आज के बाद भी ऐसी जिंदगी बसर करोगे डॉक्टर जो मैं कह रहा हूँ वो एक हकीकत है जो आप कह रहे हैं वो एक ख्याल है, ख्वाद है फर्स कीजिए मैं मर गया नहीं राम, ऐसा कभी नहीं राम अगर ऐसा हो गया तो डॉक्टर, मेरे दिल में एक ख्वाहश बाकी है और मैं चाहता हूँ कि इस दुनिया से जाते हुए उसका बोच मेरे दिल पर न रह जाए मुझे इसमें आप की मदद चाहिए कहो राम, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करने को तयार हूँ मेरे पतनी सीता एक अभी अभी खिले हुए फूल की तरह है और कोई भी इनसान जिसके सीने में दिल है ये नहीं चाहेगा के वो एक विद्वा के आंसु भाहते हुए अपनी जिंदगी गुजारने नहीं उनकी जिंदगी में ऐसी बदनसीब घड़ी कभी नहीं आयगी राम कभी नहीं डॉक्तर अगर आ गही तो तो एक वचन दो डॉक्तर वचन? हाँ मैं तुम्हारी दोस्ती को अपनी जान से ज्यादा सी समझता हूँ डॉक्तर जान तो आनी-जानी चीज है इसी दोस्ती का वास्ता देता हूँ इंकार मत करना कहो राम कहो मेरे मरने के आद तुम्हारा फर्स होगा के सीता के सुहाँ पिर से आबाहे को जाए हाँ डॉक्टर सीता की शादी फिर से हो जाए, ये जिम्मेदारी मैं तुम पर छोड़ता हूँ एक मरते हुए दोस्ती खादरे इतना कर सकोगे न? कहो डॉक्टर कर सकोगे राम अगर तुम्हारी पत्मी मान गई तुम्हा इपनी जिम्मेदारी निभाने की कोशिच कर गई तक्टर मुझू ही की तेली मीरी लाडली नाजों की पली मीरी लाडली ओ आसकी रन जुग जुग तुझे तन्ही से परी मेरी लाडली जुही की कली मीरी लाडली नाजों की पली मीरी लाडली ओ आसकी रन जुग जुग तुझे तन्ही से परी मेरी लाडली नरती पे उतराया चन्दा तेरा चेहरा बना चम पेता सरना गुल दस्ता तन तेरा बना चम पेता सरना गुल दस्ता तन तेरा बना कुमल तितली मेरी लाडली तिरे की कनी मेरी लाडली ओ आस्की रन जुग जुग तुझे रन्हे सिपरी मेरी लाडली चर्माई दिवाली तारों की तेरे नैनों से कोयल ने चुराई है पंचम तेरे बैनों से कोयल ने चुराई है पंचम तेरे बैनों से ओ मेरी लाडली गुडिया सिधली मेरी लाडली मुही लागे भली मेरी लाडली ओ आस्की रन जुग जुग तुझे रन्हे सिपरी मेरी लाडली हर बोल तेरा सिखलाए हमें दुख से लड़ना दुस्ताल तेरी कहती है सदाधी रजधरना ओ मेरी लाडली गंगा की मेहर मेरी लाडली चंचल सागर मेरी लाडली ओ आस्की रन जुग जुग तुझे नन्हे सिपरी मेरी लाडली जुही की कली मेरी लाडली नाजु की पली मेरी लाडली ओ आस्की रन जुग जुग तुझे नन्हे सिपरी मेरी लाडली ओ मेरी लाडली दीजी, इसे आज जादा घूमनी फिरने मत दीजिएगा, कर इसका ओपरेशन है, जितना भी आराम करें उतना अच्छा है जी, लक्टर ममा, टादा, टादा बता, मा, मेरी रानी, मत मेरे पास रहोगी न, मैं हमेशा तेरे पास रहोगी, आईए, आंटी जी, लक्टर ममा ने कहा, कर मेरा आप क्रेशन होना है, हाँ, जब भी तुरी नहीं है, इसे क्या होगा, ये भगवान का साध्य कुडिया, इससे तुम अच्छी हो जाओगी, सच्छी है, आंटी जी, किसा आरम दुटे दो, सब लेकर क्या करोगी, मंचा आंटी को दूँगी, फिलिप अंगल को दूँगी, बड़ी प्यारी बेटी हो तुम, रोगे, आंटी जी, आंटी जी, क्या है, ओमार, जल सच्छ, हां, रिबाल उंकल भाहिक के तरह आप से नहीं लड़ेंगे, शैतान कहीं कि, टाटा, टाटा, अंटी जी, आपना सा नीचे कीजिए, क्यों बेटी, ये क्या है, इससे आप अच्छो हो जाएंगे, सच्छ, हां, ओमा, डॉक्टर साब ने तुमें आराम करने को कहा कोई डर का बात नहीं सीता वेटी, इसको हमारा पास खेलने दो, ना अकल जी, कर मेरा आप रिस्म होना है, तो मैं आज कैसे खेल सकती हूँ, टाटा, इतना प्यारा और खुबसूरत बच्ची को ये छोटी उमर में कितना बड़ा तकलीफ मिल गया, मैंने तो हर देवी सीता से एक ही मननत मान रखी है, कि उमा ठीक हो जाए, अगर इससे कुछ हो गया, तुम ऐसा दुख और अफसोस का बात कहे को सुचता है सीता वेटी, एक विश्वास है जो मेरे दिल में घर कर गया है, अगर वो पूरा हो गया, तो मैं समझूं कि मैंने बहुत कुछ पा लि कि मेरे आने वाले जीवन में जो भी अच्छा बुरा होना है वो इसी विश्वास पर होगा, तुम्हरी बात का मीनिंग एक दम नहीं समझा वेटी, हमको अच्छा माफिक समझाओ ना, ये बात मेरे दिल और दिमाग में बस की है, कि मेरे पती के जीने मरने का फैसला, इस ब आप इसे वहम कह लें ये विश्वास, ना मैं इससे अपने दिल से निकाल सकती हूँ, ना बदल सकती हूँ ठीक है सीता बैटी, लेकिन वो जो ऊपर बैठा है ना, वो सौब कुछ कर सकता है, और तुम्हरा माफिक अच्छा लोग का वो हमेशा मदद करता है दोक्टर, मैंने उमा को लेक्शन दे लिया है, नर्स, उमा को पूरे आठ बजे ऑपरेशन तेटर में ले जागा, यस दाक्टर शंकर, ऑपरेशन ठीक साड़े आठ बजे होगा, उससे पहले तमान तयारिया हो जाए चाहिए, ओके दोक्टर, तेंक्यू ढ़ान कर पेत्र, को बहत्व कर मां पर फेत्र, को बहत्त दरत है कर दो जाए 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 प्रुम्म ठेयों प्रुम्म करो झाल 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 बोई जी सरद लुद कर भी खत्म होगा आदा हुटा लगया लिख शीथा वहां का अपेशन कभ खत्म होगा कहते हैं बस थोड़ी इसे देर है चाहे लिए नहीं, नहीं थोड़ी से पीनो ना नहीं डॉक्टर साम अपरेशन हो गया कोई खत्रे की बात नहीं मैं सेच हम उमा को कब देख सकेंगे? आदे एक बंदे के बात सीता बेन उमा मेरी बच्ची मेरी घुडिया बच्ची को आराम की जरुवत है अभी आप लोग बहार थारी भगवान ने मेरी सुन ली भगवान ने मेरी सुन ली हाँ बेन, उमा बच गए मैंने भगवान की मननत मान रखी थी मैं मंदिर होकर आती हूँ जाओ जरूर जाओ फिलिप चाचा आप सोच नहीं सकते आज मैं कितने खुश हूँ भगवान की दया से उमा बच गई अब मेरे सुहाग पर भ्यांच नहीं आईगी डॉक्टर, उमा को फिट जा रहे है फिट, माइग गउड, यह तो बड़ा खदरी की बात डॉक्टर, उमा को फिट पढ़े है जा कोई डरने का बात तो नहीं डॉक्टर कुछ कह नहीं सकता, मिस्टर फिलिप्स पांच बज़े हैं अगर आठ बज़े तक तीन घंटे निगाल गई तो जुरूर बच्चा रही जुरूर बच्चा रही पालन हारे राम है राखन हारे राम कर दे अपने आपको अरपन उनके ना दय भले होने दय दया सिंधु है राम दीन बंधुए दीन के निर्वल के बलराम जो चाहे सो मंग ले दोनों बाह पसात देता कभू नहीं भया दाता का भंदात है प्रत देता कि अ।ग सब में हुझत। अजय वार टालॉ जिला। सीफ़, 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 डॉक्टर, डॉक्टर, नॉक्टर, नॉस्ट, स्टेसर, कोई फिकर की बात नहीं रहा, सद्वे की वज़ा से बेहोश हो गई है, अभी ठीक हो जाएंगी, सिरुफिते एफिरो गो जॉक्टर, आसे बात नहीं रहाँखी बात वीक हो एंगी, वर बात रहाँ़, डग़ को ऑनका दे से बात घर हों दोना की बात है, कि नहादाक करीं कि कुछ मैं खङए पैसंग झारावे सबसे हो और दियता है ता, झारा गाराया हूई नहां तो जूही के गले मेरे लाने नाजों की पड़े मेरे लाड़े ओ आसकिरण जुग जुग तुझे नन्ही से पड़े मेरे लाड़ने ओ मेरे लाड़ने धरती पे उतर आया चंदा तेरा चेहरा बना चंदी कासलोना गुल्दस्ता तन्न तेरा बना ओ मेरे लाड़ने कुमल तितली मेरे लाड़ने हीरे की कली मेरे लाड़ने ओ आसकिरण जुग जुग तुझे लन्हे से परे मेरे लाड़ने हो मेरे लाड़ने सीता सीता बिटी आप मिले चाथ है उमीद ने मुझे थोका दिया पिले चाचा विश्वात मेरे साथ चोड़ गया सीता सीता कर दो मौसी क्या है यह मेरी मैना बंती ती का चली गए कोबाद शीत्मन के लिए गई है आदी घंते बाद आएगी आदी घंते बाद आएगी आदी फिटने बाद आएगी जाल लो! यह बनी करोनो यार का है ता सर्जन है ना का ता सर्जन है ना अरे का शोटा सर्जन है ना अरे आईसा कहो नो फिर आपरेशन थीयटर में हाथ नमबर काम, हरिसका आस्ता देख रहा है, उससे फू ले जा यार देखाओ, तो हार काम हम क्यों कर रहे हैं? ओस्ती में इतना भी नहीं कर सकता, करोनों प्यारे अरे यहों पिटरवा, अरे उका बेहोसी का इंग्डिक्सन दिया के नहीं अरे कैसे घंचक्कर लोग हैं, कुछ कहात नहीं, और मुफत में काम कर रहा थे माप करना मरीजवा, बहुत भारी है ओललवा, कहा ले जा रहे हैं? हुजूर, हम इका ओपरेशन थटर में ले जा थे मरीज इसको भी इंजक्शन नहीं दिया और तुम उससे ओपरेशन फिटर ले जा रहा है हमार गलती हो गई हुजूर, यह तो पिटरवा की डूटी होती, जो हम करा था है अब रहा गई इंजक्शन की बाद, यह आप अभ़ों देता हूँ अभयों मरी रे मर गया получится दार्गतर बाभू, इक करें लागता है कर दो देता को बाल से नहीं को थी मेंच्शन देते हुजूर बाल देते हैं ऐर हूज उमयरा की बात को नहीं नहीं दीत बाभबू जा बखवाद। हुजूर, हमार कोई कसुर नहीं तो पिटरबा की टूटी थी, हम तो मुफत में। तुम सिधी तेरा ये बताओ कि ये रूम नंबर सैवन का पेशन्ट है के नहीं। नहीं हुजूर, ये तो रूम नंबर 5 का कोई रिस्तेदारा हमार जान का दूस्मान। तो तुम यहां कैसे है। मुझे नहीं बता, डाक्तर बाबू कलाधी रात गय तक मैं सहर में बिजंती माला और धनीब कुमार का पाइशकोप देखता रहा। मुझे तो सुबा से नीन आ रही थी, ये बैंच देखा और मैं पिस सो गया। अरो तुम ऐसा के लिए सो जा। डाक्तर बाबू गल्ती से तोहर प्रेंग करते ह। ये हुजूर, तुम आजकल हर कामला परवही से करते ह। ये हुजूर, लाने से पहले ये नहीं देखा के कॉनसा पेशन लजा रहा ह। ये नहीं हुजूर, अब ले जाओ, इससे बेहोशी का इंजक्शन दिया ह। बेहोशी का जंक्शन। घबराओ ने, घबराओ ने, आदे घंते मुशा जाएगी। अरे, होश गई तो बेहोश हो गया। तनीक हमार मदब करौ। Stupid! Dr. साँ क्या बात है, Sita? तुहारे थिवियर ठीक है, न? मैं अपने पत्थी को यहां से ले जाना चाहती हूँ। क्यों? उमा के मरने के बाद मैं.. उमा कासे करना करो, Sita? उसकी मौत के साथ साथ मेरी जिन्दगी का एक हिस्सा मिट गया मेरा तो सभी कुछ मिट गया लेकिन एक मरीज की मौत किसी दूसरे मरीज के जीने मरने का फैसला तो नहीं कर देती सीथा मैं यह मानता हूं कि जिन्दगी या मौत किसी डाक्टर के हाथ नहीं होती लेकिन मरीज की जिंदगी और मौत के तरम्यान दाक्टर दिवार जरूर होता है उस दिवार को हटाने की कोशिश मत करो सीता मेरा विश्वास डोल चुका है अपने सहाग की दौलत जो मैंने अपने हाथं से आपको सौपी थी उसे अगर मैं वापस ले जाना चाहूं तो इसमें कोई खलती तो नहीं तुम्हारी दौलत मेरी जिम्मेदारी है जीता ये ठीक है तुम दोनों का पती बतन का रिष्टा है लेकिन मेरा और राम का भी रिष्टा है जीता डॉक्टर और मरीज का रिष्टा मैं तुम्हारे रिष्टे के दर्मयान कभी नहीं रहा भवान के लिए तुम मेरे और राम के रिष्टे के दर्मयान आने कोशिश मत करो वो मरीज जिसे मौत ठूंड रही है उसे समझना या संभालना किसी पतनी के बस का रोप नहीं उसे सिर्फ एक डॉक्टर ही समझना सकता है, संभाल सकता है मैं तक्दीर से डरती हूँ अगर उन्हें कुछ हो गया तो कहीं मुझे ये खैल ना जाए कि मैंने आपका प्यार चीना था इसलिए आपने मुझसे मेरा सोहा चीना सीता, तुम्हारा मतलब है मेरी जिंदगी में जो गहरी खाईस ही है मैं उसे किसी मरीज की लाश से भरूँगा तुम जा सकती हो सीता जा सकती हो हमें ये हॉस्पिटल छोड़ देना चाहिए हम कल यहां से चले जाएंगे यकायक तुमने ये क्या फैसला कर लिया आपका इलाज मैं किसी और डॉक्टर से करवाँगे क्या तुम इन डॉक्टर धर्मेश पर भरूसा नहींगा मुझे उनके इलाज पर भरूसा नहींगा यहां से चलने के सब इंतरामात कर लिए वो सब हो जाएंगे आप हाँ कहे देजे सीता, मेरी एक बात का जवाब दो क्या, क्या डॉक्टर बदलने से मेरी तगदीर बदल जाएगी मुझे विश्वास है भगवान मेरे सुहाग की रक्षा करेगी अगर तुम्हे अपने भगवान की देह पर इतना विश्वास है तो फिर यहां से जाना ही क्यों ओमा के मरने के बाद यहां मेरा मन शांत नहीं है तुम अपने मन की शांती के लिए डॉक्टर धर्मेज जैसे नेक इंसान का दिल दुखाना चाहती हो क्या अगर उसे यह मालूम हो गया कि हम यह स्तार छोड़कर जा रहे हैं इस बात का मुझे पूरा यकीन है रही जी ने मरने की सो मेरी तगदीन में अगर मन नहीं लिखा है तो मैं डॉक्टर धर्मेज के हाथों ही में मन नहीं पसंद करूगा अच्छा अच्छा प्लेट जैए लेट जैए अच्छा तर्मेश अच्छा तुका बाईना मैं तो ध्याने नहीं दिया तुम मेरा ध्यान मत कर मुझे इकला नहीं पर अब भागे अपना ध्यान तो रख मुझे क्या हुए क्या हुए मैं सब सुन चुकी हूँ जो चार वाइन दिन से तुमने खाना नहीं खाया और पागलों की तेरे दिनरात लगा हूँ है ये तु कर क्या रहा है कुछ नहीं क्या कुछ नहीं ये कौंसा अस्पताल खोला है तुने दूम ने तुछ पहले कभी नहीं देखा अईसी घड़ी पहले कभी आया नहीं ये घड़ी तरे बेटे के इम्ताहान की घड़ी है किसीने उसकी इश्त को ललका रहा ही उसके धर्म और आदर्स को ललका रहा ही मगर तु घबरा मट मत Dunaro मतु घबरा मत मेरी समझ में नहीं आता, तु कहना क्या चाता है कुछ नहीं, कुछ भी तु नहीं तु दुखी मत तु दुखी मत तु कुछ अपना भी तु सोच मा, मेरा सुख और किसी इंसान का जीवन इन दोनों में जीवन महान है उसे बचाना, मेरी समेदारी है, मेरा फर्स है मैं कहां कहती हूं के नहीं तु अपनी समे जीव्यादा के बाऔ अपना फर्स पूरा के लेकिन इस उची साथदा में किसी देवी सरी की लाजवन्ती को अपना हिसेदार बना ले मत तु जो कहेगी मैं करूंगा सब करूँगा, बस राम का आपरेशन हो जाए, राम अच्छा हो जाए सब ठीक हो जाए, सब ठीक हो जाए, जैसा तुम चाहोगा या सब जाए चुक चुक ची मेरे लाज, चुक चुक ची आज तुने मेरे अधर कर वे हजार जीपक जला दिये करे जाए, सvaniaнул दोगगा कर पान मेरे, उहाए, नाए स्बाए, प्लाए, ऐाम मेरे जाए जाए, राम याए राम मेरे ला ड जाए सम्क्ट डिये घवराओ नहीं, यह दर्द कम हो जाएगा थोड़ी ही देर में चिंता नाकरो सीता, थोड़ी देर में सब ठीक हो जाएगा है ना डॉक्टर? लेकिन डॉक्टर, यह दर्द आजकर कुछ अक्सार होता है कैंसर में ऐसा दर्द होना कोई नही बात नहीं, राम तुम इससे ज़राबी ने घवराना चाहिए मैं घवराता कह हूँ दॉक्तर जिस बात का फैसला हो चुका हमेशा के लिए उस बात से घवराना उस से घवराना क्या और डरना क्या नहीं सीता नहीं यूने हमारी तकदीर में जो कुछ भी लिखा है उसे हसते हुई ही सहना पड़ेगा इन आशूओं की बर्का से सीथा तुम्हारी आँखों का काजल भले ही धुल जाए मगर वो दाख मगर वो दाख इन से कहां धुलेगा कहां धुलेगा सीथा जो तक्वीर के अंधे हाथ हर इनसान के माथे पर लगा देते हैं हर इनसान के माथे पर सीथा डॉक्टर मुझे आज एक बहुत जरूरी बात का फैसला करना है और तुम्हारे सामने करना है मैं तुम्हारे सामने हुआ हुआ सीथा तुम अपने दिल की गहराईयों से मुझ पर विश्वास करती हो ना बढ़िया भागन हूँ मैं जो ये बात आपको मुझसे पूछा बढ़ी लेकिन मैं भाग्यवान हूँ सीता मैं बहुत भाग्यवान हूँ कि तुम मेरी पत्नी हो मैं आज तुम से कुछ मांगने लगा हूँ और हाँ मैं क्या मांगूँगा ये पूछे बिना मुझे एक वचन दो सीता कि मेरा कहा तुम टालोगी नहीं मैं जानता था सीता इसलिए तुम पूछा था कि तुम वाकई मुझ पर विश्वास रखती हो अगर किसी से कह दूं तो कोई मानेगा कि इस सीता की भी एक अगनी परिक्षा होनी है मांगे क्या मांगते हैं मैं वचन देती हूँ आपका कहा नहीं टालूगी डॉक्तर, सीता ने जो भी वचन दिया है तुम उसके गवा हो अब मैं एक बात खुल के कहूंगा और हो सकता है कि उसे सुनकर तुम दोनों को एक सद्मा से पहुंचे लेकिन जो मैं कहूंगा वो दिया धर्म की बात है डॉक्तर जिसे एक सच्चे दिल वाला इंसान ही महसूस कर सकता है सीता, तीन दिन के बाद मेरा ओपरेशन होने वाला है जिसकी कामयाभी और नाकामी भगवान के हाथ है फर्स करो कि वो ओपरेशन नाकामयाब रहा और मैं मर गया गवराओ नहीं डॉक्तर इधर देखो डॉक्तर, मुझे बात तो पूरी कर लेने दो हाँ तो सीता, अगर मैं मर गया तो तुम उस आदमी से शादी कर लेना जिसकी अच्छाई का यकीन अच्चिता से भी आगे मेरे साथ चायदा तुम तुम डॉक्तर धरमेश से शादी कर लेना राम यह क्या आप कह दिया तुने क्या तुझे ऐसी बात कहने चाहिए थी? नहीं राम नहीं कहना तु दर खिनार ऐसी बात का सोचना भी पाप है सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं मिरे लिए तुम राम हुआ और वो सीता सीता राम के बीच आने वाला इंसान रॉमन कहलता है। तुने कैसे कह दिया यह सब, कैसे कह दिया आज, तुमने मुझ पर अपनी पत्मी पर बहुत बढ़ा जून किया है आज जून किया डॉक्तर, ज़रा अपनी चाहती पर हात रखके कहो इस दुनिया का हरभला आदमी अपनी चाती पर हाथ रखके ज़रा जवाब तो दे कि मेरी बात में कोई बुराई है, कोई सुन्म है अगर हमारा समाज और इंसाफ इस बात की इजाज़त देता है कि जवान विध्वाएं एक बड़ी गहरी उदासी और अकेले पन के ऐसास से सहनी रहें रो रो कर अपनी जिन्दगी गुजार दे तो फिर दॉक्तर मेंने जो कुछ कहा वो बात ही होगा लेकिन नहीं डॉक्तर ये बात करके मैं शर्मिनना नहीं मैं किसे से शर्मिनना नहीं मुझे तो फखर है कि मैं ये बाप कर सका और मुझे नहायत अफसोस है राम कि तुमने मुझे मेरे आदर्स की उंचाहिएं से नीचे धकेलने की कोशिश की ता कि तुम अपनी किसी मनजल की तरफ आराम से बढ़ सको तुम कैसे रचे आत्मी हो कि खुद ऊपर उठने के लिए तुम मुझे नीचे गिरा रहे राम जो इनसान पुन के रास्ते पर आगे चल रहा है उसे पीछे मत खेंचो राम पीछे मत खेंचो तुमारा मेरा सौदा ये तो नहीं था कि मैं दन, मन और बचन से तुम दोनों का सुख चाहूँ अपने दिन रात एक कर दो वह सुख तुमारे करीब राम के लिए और तुम राम अपनी जगा नेकी की बात भी सोचो तो ऐसी के बुराई मेरा लिबास बनकर मेरे अंग लग जाये हमिशा के राम मैं नहीं जानता था कि तुम इतनी मेरबान हो जाओगे मुझ पर एक दन डॉक्टर डॉक्टर रुक जाओ डॉक्टर कहीं तो रुक जाओ मेरी बात की गहराई में तो उत्रो मेरा मतलब तो समझ डॉक्टर तो फिर राम मैं बड़ा खुश नसीब हूँ जो ना समझ हूँ शुक्रिया राम शुक्रिया ये तुम थे कह दिया तुम्री और ये हम थे सुन लिया जोक्ते सीदा सीदा क्यों जी ये सेजा का आपने मुझे इसली कि मैं भगवान से पहले आपके पूझा करते हूँ क्या मैं इसनी गई गुजरी हूँ कि आपने मेरे मुझे कारे बोचकर मने सुहागनी से कलगनी बनाते यू न कहो सीदा मैं एक देवी को आभागन बनने से बचाना चाहता हूँ हमारे इर्दगिर्द एक दुनिया है सीदा उसे देखो, समझो और बोलो एक जवान बेटी के विद्वा हो जाने पर क्या उसका बाप उसके लिए नयावर नहीं ढूंता क्या एक भाई अपनी जवान बहन के उजड़े हुए सुहाग को फिर से आबाद करने की कोशिश नहीं करता एक फर्ज है एक बहुत बड़ा फर्ज है सीदा जो किसी गहरे प्यार की शेह पाकर उस भाप उस भाई को नेकी की रहों पर आगे ले जाता है अब अगर एक पती सीदा मेरे जैसा पती जिसका मर जाना यकीन ही हो चुका है किसी ऐसे ही प्यार का सहारा लेकर अपनी पत्नी को एक नया जीवन देना चाहे तो इसमें क्या पाप है इसमें बुरा ही क्या है देखो सीदा दूसरों को दुनिया का डर होता है इसलिए ये बात नहीं कह सकते और मैंने और मैंने ये बात कह दी कि मुझे इस दुनिया का डर नहीं है आपको किसी का डर हो ये ना हो लेकिन मैं अपनी अंतरात्मा से डरती हूँ अपने धर्म से डरती हूँ लेकिन, लेकिन, लेकिन सीता, तुमने मुझे वचन दिया है और तुम तुम उस वचन को पूरा करोगी मालिक, सितार ले आया हूँ पुमने यानाशनाशती, अचन को सहो झसके हाँ पुमने मैं में विवचन में आ느 trouve.. टुमने खूरा के झालाशती, जैमानाशती put लेकिन में याम्युक हम तेरे प्यार में सारा आलम हो बैठे हैं हो बैठे तुम केते हों के ऐसे प्यार को भूल जाओ भूल जाओ हम तेरे प्यार में सारा आनंग हो बैठे हैं हो बैठे तुम कहते हो के ऐसे प्यार को भूल जाओ भूल जाओ हम तेरे प्यार में सारा आनंग पंची से छुड़ा कर उसका घर तुम अपने घर पर ले आए ये प्यार का पिंजरा मन भाया हम जी भर भर कर मुस्पाएं जब प्यार हुआ इस पिंजरे से तुम कहने लगे आजाद रहा हम कैसे भुलाएं प्यार तेरा तुम अपनी जुबा से ये न कहा अब तुम सा जहां में कोई नहीं है हम तो तुम्हारे हो बैदे तुम कहते हो के ऐसे प्यार को भूल जाओ भूल जाओ हम तेरे प्यार में सारा आलंग इस तेरे चरण के धूल से हमने अपनी जीवन मांग भरे जब ही का सुहागन कहलाई दुनिया के नजर में प्यार बनी तुम प्यार के सुन्दर मूरत हो और प्यार हमारे पूजा है अब इन चरणों में दम निकले बस इतनी यार तमना है हम प्यार के गंगा जल से बलंगे चनमन अपना धोबैखे तुम कहते हो के ऐसे प्यार को भूल जाओ भूल जाओ हम तेरे प्यार में सारा आलंग सपनों का दरपन देखा था ये प्यार का चल हमने तो दामन से तुम्हारे बान लिया ये ऐसी गाठ है उल्फत के जिसको न कोई भी खोन सका तुम आन बसे जब इस दिल में दिल फिर तो कही न डोन सका ओ प्यार के सागर हम तेरी लहरों में आओ वो बैठे तुम कहते हो के ऐसे प्यार को भूल जाओ हम तेरे प्यार में सारा आलम खो बैठे है खो बैठे तुम कहते हो के ऐसे प्यार को भूल जाओ भूल जाओ हम तेरे प्यार में सीथा, सीथा प्रीय मैना बंती हम जो कुछ भी बोला था है तुमु का बकवास समझत हो देखो मैना बंती अगर तो का हम पर भरोसा नहीं तो हमार दिल का एक फोटो निकाल लेओ और फिर देखो हम कितना दीवाना है तो हार बास से वोट तु कि क्या जरूरत है? तुम्हारे सकड से ही पता चलता ख, अरे हमार भोली मैना बंती गाओं में का रखा है तोहार वास्ते सुखे आज झहार और जोनक भाजल मैना बंती तुम इस लल्लू के लिए हो उस उल्लू के लिए नहीं मालूम होता है तुम्हारे सर पर कोई भूत सवार है भूत नहीं, तोहार महबत सवार है देखो मैना बंती, तुम उस गाउटी चोटी वाले से साधी करने का खयाल छोड़ देओ हम से साधी कर लिए और फिर देखो, हम दूई माला की बस में तोका बिठा के कैसा तफरी करात है यह क्या बगबग किये जा रहे हो अरे बगबग नहीं हम तो महबत के एकरार करत रही हमार तो सारा जम्वाना दुस्मन होई कवा इदाग्दर बगब कहा था है कि मैना बथी को हस्पतल वाइस ले जाओ कैसा दाग्दर है कैसा इलाज है हमार हिसाब से तो तोका जिंदिगी बर इहां रहने की जरूरत है हमार बास ते हुजूर क्या रहते तौं कच रही हुजूर, हम तो इका खारियत पूचत रही हुजूर मैं सब जानता हूँ, सब सुन चुका हूँ सरकार अभी तो आपने कुछ भी नहीं सुना एक दन यह क्या रिया था कि जब दाक्टर बाबू भी मार परते हैं तो इनका अलाज मैं ही करूँ देखो भाई, तुम अपने कान में कडबा तेल डालो देखो, दाददर बाबू, हम तो इका कहत रहीं कि जब दादर बाबू की तरवेत खराब होते तो हम चंपी करा था ललू लाल, हुजूर तुमारे ये लच्छे में बहुत दिनों से देख रहा हूँ तुम अपनी हरक्तों से अस्पिताल को बदनाम कर रहे हो अपना इसाब का लोकर से तुमें छुटी है हुजूर ललू, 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 अरहे मेरे आप से क्या हो गया हो तो आप बदला तो नहीं लेंगे, डॉक्टर सीता तुम तुम ये क्या कह रही हो सीता जिसे आप दोस्त कह चुके हैं उसके साथ नाइंसाफी तो नहीं करेंगे मैं अपनी तकदीर को क्या कह कर कोश हूँ कि आज मेरे मतलिक तुम्हारे दिल में भी ऐसे बुरे-बुरे ख्याला रहे इंसान इंसान ही तो है मन भटक जाए तो अपनी जगह से किर भी सकता है काश मैं इंसान के रूप में जनम न लेता जोप्टर मैं अपने पती को एक बचन दे चुकी हूँ अपनी मर्जी के खिलाफ उसे यह मत समझ लीजीगा के हालात ने आपको मौका दे दिया है मुझे पालेने का इस भरन में कोई भूल मत कर बैठियेगा सीता अगर मुझे कोई ऐसी भूल करना ही थी तो तुम्हारी शादी के फौरण बाद सिर्फ इतना कह कर के सीता मेरी थी मेरी है राम की जिंदगी उजड़ सकता था इन जानों ने नेकी और शिराफत के जो थोड़ी कुछ मैयार बना रखे हैं मैंने खीच कर नीचे ला सकता था और अगर अगर मैं वो नहीं जो नजर आता हूं तो यह बाप मैं अग भी कर सकता हूं सीता यह मेरी खुशनसीबी है डॉक्टर कि आपने नेकी से भी उतना ही प्यार किया जो कभी किसी इनसान से किया था अब मेरी बिंती है कि अगर लाग कोशिशों के पावजूद आप मेरे पती को ना बचा सके तो मेरी मदद कीजेगा कि मैं भी मट्टी से ऊपर उठ जाओं सीता यह लमा नजाने किसी उंचे सच का लमा है या मौत का लेकिन तुम तुम इस लमे में इनसान से बदलकर एक उंचा अधर्श बन गई हो आप की बड़ी दया है डॉक्टर ना सीता आज तुमने मेरी निजी प्यासों पर अपनी दया कमें भरसाकर मुझे इनसान से एका ढूट परतिग्या में बदल दिया है मैं तुमको वचन देता हूँ तुहारे राम को बचाने के लिए अगर मुझे मरना भी पढ़ा तुम घपराउंगा नहीं और हाँ इस वचन को पूरा करके मैं इनसान, समाज, तहजीब कि वो सारे तकाजे पूरे करूँगा जो आज इसलिए जरूरी है कि मुझे एक नेक माने जन्मा था और एक नेक पेशे ने मुझे अपनाया है मेरी महबत की हार एक दिन किसी उंचे अदर्श की चीत बन जाए कि ये तो मैं कभी सोचा भी ना था सी था, कभी सोचा भी कर दो हुआ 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 है अब सर्फ दो रोज और रह गए हैं परसों तो मेरा उपरेशन होने वाला ही है एक बहुत जरूरी काम रह गया मैं चाहता हूँ वो भी कर लूँ आप क्यो इस खुसम की बातें करके मुझे दराया करते हैं तुम तो पगली हुजी कही बार कहा के डरने से कोई बात नहीं बना करती तुम जाओ जरा वकील सहाब को फोन कराओ वकील सहाब हाँ उनसे कहना फॉरण चले आए एक वसीयत मामा लिखना है लेकिन क्यों इसके क्या जरूरत है अच्छा मैं खुद करा ने ने मैं चाहती हूँ हाँ वकील सहाब वो जिद कर रहे हैं वसीयत लिखने के लिए आप चले आईए जी तुमारा हस्पेंट विल लिखवाना मांगता है इसलिए उदास हो गया उनके दिल में ये बात बैट गई है कि वो बचने वाले नहीं ये कभी नहीं हो सकता सीथा बैटी जीसस उनका उपर मेरबानी करेगा और देखो बड़ा लोग सब विल लिखवाता इसमें कोई खराब बात नहीं जूटी दॉलत लेकर मैं क्या करूँगी औरत की सबसे बड़ी दॉलत उसका सुहाग है वो ना रहा तो उसी पल मैं अपने आपको भी मिटा दूँगी मैं रहने वाले नहीं मैं कहते हैं फार दीज़े इस वसीयत नामे को फार दीज़े तुम ऐसा कैसा बोलता है सीता बेटी विल लिखवाने में राम बाबु का कोई मिस्टेक नहीं विल तो हर आदमी को लिखना मागता मुझे आपने बुलाया राम बाबु तकली माफ डक्टर मैं चाहता हूँ मेरी वसीयत नामे पर फिलिप अंकल और आप दस्त करने गवा की हैसियत से इस पे वो दस्त करेगा राम बाबु जिसे आपकी मौत का यकीन होगा मैं तो सरफ एक कागज पर दस्त करूँगा वो होगा आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट जिस दिन आप भले चंगे वकर घर जाएंगे I'm sorry फिलिप अंकल आपकर देशी जब तक मैं लिखने रहे कोई मिस्टेक नहीं आप यह क्या आप मुझे खाएंगे पिहारी डॉक्टर सामने कहा है आपरेशन थेटर साफ करवा देना कल राम बाबू का आपरेशन है अरे हाँ बहुत बड़ा खतरना का आपरेशन है तुम्हारा क्या ख्याल है राम बाबू बच जाएंगे मुझे तो कोई उम्मीद नहीं तुम जा अपना काम करो क्यों जी कहां चले गए थी कुछ नहीं सीता यहीं तक गया था गिरधारी को फोन करने तुम्हारे सभी कपड़े और जेवर यहां पपचा दे वो किस लिए मेरे आपरेशन में चंदी घंटे रह गएं सीता मेरे एक छोटी से आरजू है आपके यह ना तनमन वारतू आप पर से पता नहीं सीता यह आने वाला वक्त मुझे वापस तुम्हारे पास आने देगा यह नहीं मैं तुम्हे उसी रूप में देखना चाहता हूँ जिसमें पहली बार स्वहागरात को देखा यह आप कैसी बाते कर रहें यह उससे नहीं हो सकेगा सीता यह मेरी आरजू ही नहीं मेरी आत्मा की मांग है इसे पूरा कर दोगी तो यह बाकी चनगंटे में अपने दुखतरत को फूल सकुकाईगा कैसे दुख से वाली बाते करते हैं लेकिन सीता जो दुख तुम्हें बात में होगा यह सोच कर के तुमने मेरी आखरी तमन्ना पूरी नहीं मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ हाथ जोड़ती है ऐसी बात मत कहिए मान जो, सीता मान जो, मैं ही सुनो समय बहुत कम है, समय बहुत कम है, सीता रुक जा रात छहरे जारे चन्दा बिते न मिलन की बेला आज छांदनी की नगरिन अरमानों का मिला रुक जा रात छहर जार चंदा बिते न मिलन की बेला आज चांद नीजे में दिरी में अरमानों पामेला रुप जा राज ठहर चार चंदा पहले मिलन की यादे कर आई है ये रात सुहान पहले मिलन की यादे कर आई है ये रात सुहान दोह राते हैं फिरे सिपारे मेरी तुम्हारी प्रेम कहानी रुप जा रात ठहर जारे चंदा भी ते न मिलन की ये बेला आज चांद में फिये नगरी में अरमालों का मिला रुप जा रात ठहर चार चंदा पन का डरना काल की चिंदा दो तन है मन एक हमारे जीवन सीमा के आगे भी आउंगी में संग तुम्हारे रुप जा रात ठहर जारे चंदा भी ते न मिलन की ये बेला आज चांद में फिये नगरी में अरमालों का मिला रुप जा रात ठहर चंदा भी ते न मिलन की ये बेला आज चांद में फिये नगरी में अरमालों का मिला रुप जा रात ठहर जारे चंदा रुप जा रात ठहर जारे चंदा रुप जारा ठहर जारे चंदा वेरी गुड डॉक्टर धमिश ऐसा मानूम होता है कि इस केस पर आपने दिन रात एक कर दी है दॉक्टर ये सरफ मेरे लिए एक मरीज का उपरेशन नहीं बलके एक डॉक्टर की जंग है मोद के खिलाफ मैं आपकी काम्याबी की दौा करूंगा थैंक्यू डॉक्टर कर दो का! मैं आपकी कर दूल कर दो दॉक्टर, आपने मुझे बुलाया, राम बागु के इजक्षिन का टाइम होगिया, यस दॉक्टर, शंतर, मैं ठीक नौबज अपरेशन थेटर को पहुंचाँ, ओके दॉक्टर, राम बाबु, राम बाबु, इंजक्षिन, राम बाबु, आपरेशन का वक्त हो गया, सीता, मैं चलू, बुलाबा आगे, सीता, मैं चलू, सीता, नहीं, नहीं, साथ, सुरेटर आ गया, राम पहुई यू मैं आपरेशन का वक्ति नहीं, तो राम पहाई आप लगए़ू, पहाई मैं चलू गुहीर तो लो काम। हम आतना हो दो दो, वो यहा कर दो! परीज के दिल की धरकन बंद हो गई है. What? Get the apparatus to revive the heart. Quick, please. कम omega. कर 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 कम दोक्तर शंकर, आदे घंटे के बाद में ये खबर दो मुरीज की हालत क्या है? ओके दोक्तर? ओके बाद में ये खबर दोक्तर? बाद में पाद में इंगी है,य खबर को बाद में राद में उ़से हाँ मुब बाद को रॉचूरा बाद में गाद में आदे हैं घर अ को बचला है सीपा कर दो सिता, आपरेशन काम्याव हो गया, सिता दर्वाजा कोलू सिता सिता दर्वाजा कोलू सिता दर्वाजा कोलू सिता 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 उज़। उज़। उज़.. उज़। सिदा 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 तुमा लाज़ां तुम्हरावं सिदा जाम बचक्या सिदा रचक्या वाँ जग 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 ज जाने वाले कभी नहीं आते जाने वाले की याद आती है दिल एक मंदीर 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 है हर धड़ तन है आरती बंदीर आप जो मीचे हो गये दिल एक मंदीर है हर धड़कन है यारती बंदन आख जो मीचे हो गये दर्शन मात मिता दे चाहे हस्ती याद तो अमर है दिल एक मंदीर है दिल एक मंदीर है प्यार की जिसमें होती है तुझा ये प्रितम का घर हो हम यादों के फूले चड़ाएं और आसों के दीप जलाएं सांसों का हर पार पुकार ये फेम नगर है दिल एक मंदीर है दिल एक मंदीर है प्यार की जिसमें होती है पुझा ये प्रितम का घर है दिल एक मंदीर है दिल एक मंदीर है अहुझा प्रितम का घर है तो दिल एक मंदीर है जिल एक मंदीर है दिल एक मंदीर है कर दो कर दो